क्वेश्चन नंबर एक है, इंस्टाग्राम के फाउंडर कौन है? ए, बी या सी या डी, चार विकल्प है। तो इसमें से जो इंस्टाग्राम के फाउंडर हैं वो केविन सिस्ट्रॉन है। B is right answer. Next question है, क्वेश्चन नंबर दो है, भीम ऐप के द्वारा एक दिन में पे लिमिट कितना होता है? भीम ऐप के द्वारा एक दिन में जो पे लिमिट होता है, पेमेंट लिमिट होता है, वो कितना पेमेंट किया जा सकता है? एक हज़ार या बी कह रहा है दस हज़ार, सी है बीस हज़ार, डी कह रहा है नॉन ऑफ दीज. तो इसमें जो पी ले, पे लिमिट होता है एक दिन में वो बीस हज़ार होता है, ठीक है, बीस हज़ार। क्वेश्चन नंबर दो है, एफटीपी में एफ का क्या मतलब है? एफटीपी में एफ का क्या मतलब है? तो एफ का मतलब होता है फाइल, एफ का मतलब फाइल, और टी का मतलब होगा ट्रांसफर, पी का मतलब होगा प्रोटोकॉल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर फोर है, मैक एड्रेस का साइज है, यानी मैक एड्रेस का साइज क्या होता है? ए कह रहा है सिक्स बाइट्स, बी कह रहा है एट बाइट्स, सी कह रहा है सिक्स बाइट्स और डी कह रहा है नॉन ऑफ दीज. तो इसमें से जो राइट आंसर होगा वो ये is right answer six byte होगा, मैक एड्रेस, ठीक है। एक होता है मैक ऑपरेटिंग सिस्टम, जो मैक ऑपरेटिंग सिस्टम होता है ये आईफोन जो एप्पल के लैपटॉप होते हैं उन सभी सिस्टमों पर मैक ऑपरेटिंग सिस्टम चढ़े होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एम एस एक्सेल 2010 में किसी भी फाइल का डिफ़ॉल्ट नेम क्या होता है? तो देखिए एम एस का मतलब होता है माइक्रोसॉफ्ट, माइक्रोसॉफ्ट एक कंपनी है जो सॉफ्टवेयर बनाने का काम करती है, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा? बुक वन, ठीक है। यानी माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल 2010 में किसी भी फाइल का डिफॉल्ट नेम क्या होता है? Book one, book two, book three, book four. तो इसमें जो राइट आंसर होगा बुक वन होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सिक्स है, याहू गूगल एवं एम एस एन है इंटरनेट साइट्स, कंप्यूटर ब्रांड, दोनों या कोई नहीं। तो इसमें जो याहू गूगल एम एस एन है वो क्या है? इंटरनेट साइट है, ठीक है। ये is right answer. Next question है, क्वेश्चन नंबर सात, कंप्यूटर की भौतिक बनावट क्या कहलाती है? ये नाम से क्लियर है, कंप्यूटर की भौतिक बनावट क्या कहलाती है? सॉफ्टवेयर, हार्डवेयर या फर्मवेयर या इनमें से कोई नहीं। तो जो कंप्यूटर की भौतिक बनावट बनावट होती है वो हार्डवेयर कहलाती है। बी इज राइट आंसर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, प्रोग्राम हेतु सर्वप्रथम विकसित की गई कंप्यूटर भाषा कौन सी है?
Fortran, Pascal, COBOL, BASIC. तो ये is right answer. Next question है क्वेश्चन नंबर नाइन, सबसे पहले ग्राफिकल वेब ब्राउजर बनाया गया बिल गेट्स के द्वारा, मार्क एंड्रीसन के द्वारा, सी कह रहा है दोनों के द्वारा, डी कह रहा है इनमें से कोई नहीं। तो किसके द्वारा वेब ब्राउजर बनाया गया था? वो मार्क एंड्रीसन के द्वारा बनाया गया। B is right answer. Next question है क्वेश्चन नंबर दस, कंप्यूटर के आविष्कारक कौन है? कंप्यूटर के आविष्कारक कौन है, यानी कि जो कंप्यूटर को बनाया गया वो कंप्यूटर का आविष्कार कंप्यूटर को किसने बनाया था? ए कह रहा है वान न्यूमैन, बी कह रहा है जे एस किल्वी और सी कह रहा है चार्ल्स बेबेज, डी कह रहा है इनमें से कोई नहीं। <coughs> तो राइट आंसर क्या होगा? C is right answer, Charles Babbage जी ने कंप्यूटर को बनाया। नेक्स्ट क्वेश्चन, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो हर बार एग्जाम में हमेशा पूछा जाता है, हर बार पूछा जाता है। कंप्यूटर का हिंदी नाम है, यानी कंप्यूटर का हिंदी नाम क्या है? गणना करने वाला, बी कह रहा है संगणक, सी कह रहा है हिसाब करने वाला और डी कह रहा है परिगणक। तो इसमें जो कंप्यूटर का हिंदी नेम होता है क्या होगा? बी, यानी कि संगणक। B is right answer. Next question है, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बारह है, जो ट्रिपल सी के एग्जाम में हमेशा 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 के लिए पूछा जाता है। कंप्यूटर साक्षरता दिवस कब मनाया जाता है? ए कह रहा है पांच दिसंबर को, बी कह रहा है चौदह दिसंबर को, डी कह रहा है चौबीस दिसंबर को, सी कह रहा है चौबीस दिसंबर को और डी कह रहा है दो दिसंबर को। तो इसमें राइट आंसर क्या होगा? दो दिसंबर, यानी कि साक्षरता दिवस जो मनाया जाता है वो दो दिसंबर को मनाया जाता है। Is right answer. Next question, question number तेरह है, इनमें से कौन सी इनपुट की इकाई है? माउस, कीबोर्ड, स्कैनर, इनमें से सभी। देखिए माउस जो होता है ये भी इनपुट यानी कि सिस्टम में सूचना देने का काम करता है। कीबोर्ड जो होता है ये भी सिस्टम में सूचना देने का काम करता है। स्कैनर जो होता है ये भी सिस्टम में सूचना देने का काम करता है। यानी माउस पॉइंटिंग के फॉर्म में सूचना देगा, keyboard number, symbol and character के फॉर्म में सूचना देगा, स्कैनर जो होगा स्कैनिंग के फॉर्म में सूचना देगा और डी कह रहा है इनमें से सभी, तो ये सभी होंगे। D is right answer. Next question है, वन किलो बाइट के बी कितने बाइट के बराबर होते हैं? ए कह रहा दस चौबीस बाइट, बी कह रहा दस चौबीस मेगा बाइट, सी कह रहा दस चौबीस गीगा बाइट, डी कह रहा इनमें से कोई नहीं। तो इनमें जो होगा पहला होगा राइट आंसर, ये इज राइट आंसर दस चौबीस बाइट। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, कंप्यूटरों में प्रयुक्त आईसी चिप बनी होती है। ए क्रोमियम से, डी आयरन ऑक्साइड से, सी सिल्वर से, डी सिलिकॉन से। तो इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए।
क्वेश्चन नंबर एक है, वेब पेज को प्रिंट करने की शॉर्टकट की क्या है? वेब पेज को प्रिंट करने की शॉर्टकट की क्या है? कंट्रोल प्लस पी, दूसरा ऑप्शन है control plus shift plus F two L. तो इसमें से क्या होगा? कंट्रोल प्लस पी या control plus shift plus F two L. तो इसमें जो राइट आंसर होगा control plus shift plus F two L. Next question है, क्वेश्चन है काफ़ी इंपॉर्टेंट, सोशल नेटवर्किंग है। सोशल नेटवर्किंग क्या है? तो सोशल नेटवर्किंग का मतलब एक ऐसा नेटवर्क, एक ऐसा प्लेटफॉर्म जिस प्लेटफॉर्म पर कई लोगों को इकट्ठा किया जाए या कई लोग इकट्ठा होते हैं, उसी प्लेटफॉर्म को बोलते हैं सोशल नेटवर्किंग। तो इसमें क्या है, जीमेल, सोशल नेटवर्किंग जीमेल है या फेसबुक? तो इसमें जो फेसबुक है वो सोशल नेटवर्किंग है। फेसबुक का मतलब ये होता है कि एक ऐसा प्लेटफॉर्म है फेसबुक कि जिस पर पूरी दुनिया इकट्ठा होती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाय डिफ़ॉल्ट फाइल सेव होती है। बाय डिफ़ॉल्ट फाइल किसमें सेव होती है? ए कह रहा है डेस्कटॉप, बी कह रहा है डॉक्यूमेंट, सी कह रहा है डाउनलोड और डी कह रहा है none of this. B is right answer किसमें होगा? डॉक्यूमेंट में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन है सेव एज की शॉर्टकट की क्या है? देखिए एक होता है सेव, दूसरा होता है सेव एज। अगर जो हम पहली मर्तबा कोई किसी भी मैटर को सेव कर रहे हैं तो होगा सेव, हाँ, लेकिन अगर जो सेव किए हुए फाइल में हमें दोबारा किसी भी मैटर को सेव करना हो तो उस कंडीशन में सेव एज का चुनाव करते हैं। तो सेव एज के लिए शॉर्टकट की क्या है? कंट्रोल प्लस एस। तो कंट्रोल प्लस एस जो होता है ये केवल मैटर को सेव करने के लिए होता है, लेकिन अगर जो सेव की हुई फाइल में दोबारा मैटर सेव करना है तो इसका शॉर्टकट की होगा एफ ट्वेल्व।
F twelve. Next question है, कंप्यूटर बंद होने पर किसमें डाटा स्टोर होता है? ए कह रहा है नॉन वोलाटाइल, बी कह रहा है वोलाटाइल, और फिर उसके बाद में इन्हीं दोनों में चुनाव करना है, ए और बी में। तो जो राइट आंसर होगा ए होगा, non volatile, A is right answer. Next question है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ईमेल में डिलीट मेल कहाँ पर जाते हैं? ईमेल में डिलीट मेल कहाँ पर जाते हैं? ड्राफ्ट में, आउटबॉक्स में, सेंड में या ट्रस्ट में? तो जो हम जो ईमेल में जो मैटर होता है जब उसको मेल को डिलीट करते हैं तो वो किसमें जाता है? ट्रस्ट में जाता है। हाँ, एक सब इसमें बॉक्स होते हैं, ड्राफ्ट होता है, आउटबॉक्स होता है, सेंट होता है, ट्रस्ट होता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन है आधार कार्ड में कुल कितने नंबर होते हैं? आधार कार्ड में कुल कितने जो नंबर होता है, आधार कार्ड का नंबर होता है उसमें कुल कितने नंबर होते हैं? कितने डिजिट? दस, ये कह रहा है दस, बी कह रहा है बी ग्यारह, सी कह रहा है बारह और डी कह रहा है तेरह। तो उसमें जो नंबर की संख्या होती है वो बारह नंबर होते हैं, बारह नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूपीआई का पूरा नाम क्या है? तो यूपीआई जो होता है, यूपीआई से तुरंत पेमेंट होता है। ठीक है, यूपीआई से पेमेंट तुरंत होता है। यूपीआई का पूरा नाम जो होता है यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस होता है, यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस, ये is right answer. Next question है, प्रेजेंटेशन में न्यू स्लाइड डालने का शॉर्टकट की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रेजेंटेशन में न्यू स्लाइड डालने का शॉर्टकट है कंट्रोल प्लस एन, बी कह रहा है कंट्रोल प्लस एम, सी है अल्ट प्लस एन और डी है अल्ट प्लस एम। तो जो स्लाइड डालने का प्रेजेंटेशन में स्लाइड डालने का शॉर्टकट की है वो कंट्रोल प्लस एम है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन है ट्वेंटी, बी वन से बी फाइव तक की रेंज है, इसमें है ये है B one and B five, इसमें जो राइट आंसर होगा ये बी या सी या डी, इसमें कौन सा होगा?
इसमें जो राइट आंसर होगा वो होगा B, B one colon B five, B one colon B five. Next question है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। प्रेजेंटेशन में ऐड कर सकते हैं। ए कह रहा है पिक्चर को, मूवी को नहीं। बी कह रहा है मूवी को, पिक्चर को नहीं। सी कह रहा है मूवी तथा पिक्चर दोनों को, और लास्ट है इनमें से कोई नहीं। तो जो राइट आंसर होगा ये is right, C is right answer, movie तथा पिक्चर दोनों को ऐड किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ईमेल के जनक हैं। ईमेल के जनक कौन है? ए कह रहा है Ray Tomlinson, B Bill Gates, C दोनों, डी कह रहा है इनमें से कोई नहीं। तो रे, इसमें जो पहला आंसर होगा, राइट आंसर होगा, ये is right answer. Next question है, राइटर में न्यूनतम जूम साइज कितना होता है? दस परसेंट, पाँच परसेंट या बीस बीस परसेंट या तीस परसेंट। तो इसमें जो राइटर में जूम साइज होता है वो होता है बीस परसेंट। ये is right answer. Next question है, यूपीआई किसके द्वारा डेवलप किया गया? National payment corporation of India, B कह रहा है state bank of India, C कह रहा है इंडियन पेमेंट गेटवे। तो जो यूपीआई डेवलप किया गया वो ए के द्वारा किया गया, यानी कि नेशनल पेमेंट ऑफ इंडिया। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन है कैल्क में डाटा किसमें रखते हैं? ए कह रहा है रॉ एंड कॉलम में, बी कह रहा है फाइल एंड फोल्डर में। तो इसमें जो कैल्क में डाटा रखा जाता है वो रॉ एंड कॉलम में रखा जाता है। ये इज राइट आंसर। ठीक है,
कौन कंप्यूटर के लिए हानिकारक हो सकता है? कौन कंप्यूटर के लिए हानिकारक हो सकता है? नंबर एक कह रहा है फ्रेगमेंटर, नंबर दो है प्रोग्राम, नंबर तीन है डाटा और नंबर चार है इनमें से कोई नहीं। देखिए क्वेश्चन है इन कौन कंप्यूटर के लिए हानिकारक हो सकता है, यानी कि होता नहीं हो सकता है, तो होने के लिए वो प्रोग्राम हानिकारक हो सकता है, क्योंकि जब सॉफ्टवेयर जो होता है वो चलते चलते डैमेज होता है, क्रैप्ट होता है, तो वही वायरस का रूप धारण कर लेता है। ठीक है, और जब वायरस का रूप धारण करेगा तो फिर उसके बाद में वही कंप्यूटर के लिए हानिकारक होगा। क्वेश्चन नंबर दो है, अतुल ऐप कब शुरू हुआ? अतुल ऐप कब शुरू हुआ? 2021 में, 2022 में या 2002 में? तो सी इज राइट आंसर 2002।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन है रुपये कार्ड, रुपया कार्ड सर्वप्रथम किस बैंक ने जारी किया था? आरबीआई ने, एसबीआई ने, पीएनबी ने। तो रुपया कार्ड जो जारी किया था वो एसबीआई ने जारी किया था, एसबीआई, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बी टैग का इस्तेमाल कहाँ किया जाता है? बी टैग का इस्तेमाल कहाँ किया जाता है? एच टी एम एल में, फोटोशॉप में, एम एस वर्ड में या नॉन इनमें से कहीं नहीं। तो जो बी, बी टैग होता है, बी टैग का इस्तेमाल एच टी एम एल में किया जाता है। ये is right answer. Next question है, पावर पॉइंट में C T R L plus E command का इस्तेमाल किया जाता है। सेंटर अलाइन में बी है, लेफ्ट अलाइन में और सी है राइट अलाइन में, डी कह रहा है इनमें से कोई नहीं। तो ये is right answer centre align. Power point में कंट्रोल प्लस ई कमांड का इस्तेमाल सेंटर अलाइन में किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अतुल ऐप किससे संबंधित है? पर्यटन से, व्यापार से, नौकरी से, इनमें से कोई नहीं। तो वो किससे? पर्यटन, पर्यटन का मतलब घूमना भी होता है, ठीक है, पर्यटन से संबंधित होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनरेगा किससे संबंधित है? मनरेगा किससे संबंधित है? व्यापार से, पर्यटन से, रोजगार से या इनमें से कोई नहीं। जो मनरेगा है वो रोजगार से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कीबोर्ड में कितने तरह के बटन होते हैं? एक, फोर, बी कह रहा है थ्री और सी कह रहा है टू और डी कह रहा है वन। जो कीबोर्ड में बटन की संख्या होती है वो तीन तरह के होते हैं। संख्या तो तमाम होती है, तीन तरह के होते हैं, number, symbol and character. Number, symbol and character. Next question है, क्वेश्चन नंबर नाइन, दूसरी पीढ़ी में माइक्रो प्रोसेसर पेश किया गया। इसमें ये कहा गया है कि दूसरी पीढ़ी में माइक्रो प्रोसेसर पेश किया गया, यानी कि जो कंप्यूटर बनाए गए हैं कई पीढ़ी में आए हैं। हाँ, फर्स्ट जनरेशन, सेकंड जनरेशन। तो देखिए जो इसमें कहा गया क्वेश्चन में दूसरी पीढ़ी में माइक्रो प्रोसेसर पेश किया गया, तो दूसरी पीढ़ी में माइक्रो प्रोसेसर पेश नहीं किया गया। ये क्या होगा? False, B is right answer. Next question है, निम्नलिखित में से किसे डायरेक्ट हार्डवेयर पर बनाया गया? निम्नलिखित में से किसे डायरेक्ट हार्डवेयर पर बनाया गया? कंप्यूटर एनवायरनमेंट, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर और, अ, सी कह रहा है ऑपरेटिंग सिस्टम, डी कह रहा है डाटाबेस। तो इसमें C is right answer, database. Next question है, कंप्यूटर बूट होने पर पहला प्रोग्राम कौन सा चलाया जाता है? तो देखिए, जब कंप्यूटर को ऑन करते हैं और फिर उसके बाद में उस, अ, ऑन होते टाइम कंप्यूटर बूट होता है, यानी कि एक प्रोसेस होता है, उसी जो गोल टाइप प्रोसेस होता है ऐसे घूमते रहता है, उसको बोलते हैं बूटिंग प्रोसेस। तो कंप्यूटर बूट होने पर
पहला प्रोग्राम कौन सा चलता है? तो system software, operating system, system operation, none of these. इसमें जो पहला प्रोग्राम चलता है वो ऑपरेटिंग सिस्टम चलता है। B is right answer. Next question है, कंप्यूटर के समस्त सूचनाओं या आउटपुट देखने के लिए किस डिवाइस का प्रयोग किया जाता है? यानी कि आउटपुट जो देखना हो किस डिवाइस का प्रयोग किया जाता है। तो आउटपुट यानी इनपुट का मतलब जो सूचना देने का काम करता है उसे बोलते हैं इनपुट, और जो दिए गए सूचनाओं से रिलेटेड रिजल्ट को प्रोवाइड करने का काम करता है उसे बोलते हैं आउटपुट। तो आउटपुट किस पे होता है? मॉनिटर पर, ठीक है, ये is right answer. Next question है, क्वेश्चन है कंप्यूटर के क्षेत्र में बड़ी क्रांति कब आई? यानी कि जो सबसे बड़ी क्रांति आई कंप्यूटर के क्षेत्र में वो कब आई? 1960 में आई थी, 1960 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शब्द, अ, शब्द प्रास वर्ड लेंथ अधिक होने से कंप्यूटर की गति बढ़ जाती है या घट जाती है, कोई बदलाव नहीं होता, इनमें से कोई नहीं। तो इस क्वेश्चन का जो आंसर है वो आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कंप्यूटर में एक बोर्ड लगा होता है जिसे हम मदरबोर्ड के नाम से जानते हैं या प्राइमरी बोर्ड के नाम से जानते हैं या एस एम पी एस बोर्ड के नाम से जानते हैं या कीबोर्ड के नाम से जानते हैं। तो किस नाम से जानते हैं? मदरबोर्ड के नाम से। उसे हम मेन बोर्ड या मदरबोर्ड के नाम से जानते हैं।
क्वेश्चन नंबर एक है, लाइन किसके लिए उपयोगी है? A railway, B bank, C company and office, D transport office. तो C is right answer, company and office. अब सवाल ये भी पूछा जाता है कि लाइन का पूरा नाम बताइए। तो जो लाइन का पूरा नाम होता है लोकल एरिया नेटवर्क होता है। ये भी क्वेश्चन में पूछा जाता है, हमेशा पूछा जाता है ये क्वेश्चन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर दो है, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। डब्ल्यू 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 द्वारा उपयोग में लाए जाने वाले प्रोटोकॉल हैं। प्रोटोकॉल का मतलब ये हो गया कि माध्यम, ठीक है। तो जो डब्ल्यू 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 होता है, डब्ल्यू डब्ल्यू का पूरा नाम होता है वर्ल्ड वाइड वेब। तो जो प्रोटोकॉल है वो कौन सा होगा? ए है एफ टी पी, बी है एच टी टी पी, सी है W B C. B is right answer, hyper text transfer protocol. Next question है, C T R L plus B से क्या होता है? सी टी आर एल जिसे जिसे शॉर्ट में बोलते हैं कंट्रोल। कंट्रोल प्लस बी से क्या होता है? तो जो कंट्रोल प्लस बी होता है ये बोल्ड के लिए यूज़ किया जाता है, बोल्ड, ठीक है। यानी कि मैटर को अगर जो मोटे में लिखना है तो उसके लिए सी टी आर एल यानी कंट्रोल के साथ बी बटन को पुश करते हैं, ठीक है। तो ये इस राइट आंसर। और जो इटैलिक होता है ये मैटर को तिरछे में लिखने का काम करता है, तो इटैलिक जो होता है कंट्रोल प्लस आई होता है, ठीक है। तो ये is right answer. Next question है, क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर चार, अंडो के लिए शॉर्टकट की है कंट्रोल प्लस जेड यानी C T R L plus Z, B कह रहा है C T R L plus Y, तो C T R L plus Z होगा। और रीडो के लिए जो ऑप्शन होता है वो C T R L plus Y होता है। ये is right answer. Next question है, किसी फाइल या फोल्डर का नाम देने के लिए डॉट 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 कुंजी का उपयोग किया जाता है। यानी किसी फाइल फोल्डर का अगर जो नाम देना है तो किस कुंजी का प्रयोग किया जाता है? F one, F two, F three. तो इसमें जो एफ टू है, एफ टू राइट आंसर होगा, यानी कि एफ टू का प्रयोग किया जाता है। जो कीबोर्ड में एफ वन रहता है, एफ टू रहता है, ऊपर सबसे ऊपर F one, F two, F three, F four, F four ऐसे करके रहता है, ठीक है। यानी कि फंक्शन की एफ टू का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, question inkjet desktop printer B W printer है। तो जो इंकजेट डेस्कटॉप प्रिंटर है ये बी डब्ल्यू प्रिंटर नहीं होता है, ठीक है। ये क्या होगा? फॉल्स। तो बी डब्ल्यू जो होता है ये बी डब्ल्यू का पूरा नाम होता है ब्लैक एंड व्हाइट प्रिंटर। तो देखिए जो इंकजेट डेस्कटॉप प्रिंटर होता है ये दिए गए किसी भी प्रकार के मैटर को कलर तथा ब्लैक एंड व्हाइट दोनों मोड में छापने का काम करता है। और जो इंकजेट डेस्कटॉप प्रिंटर होता है ये कलर प्रिंटर की श्रेणी में काउंट किया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, प्लेटर क्या है? ए कह रहा है इनपुट डिवाइस, बी कह रहा है आउटपुट डिवाइस, सी कह रहा है कॉमन डिवाइस और डी कह रहा है नॉन, नॉन ऑफ दिस। तो इनपुट डिवाइस का मतलब ये हो गया कि ऐसा डिवाइस जिस डिवाइस से कंप्यूटर में सूचना देने का काम करते हैं उस डिवाइस को इनपुट डिवाइस की श्रेणी में काउंट करते हैं। और आउटपुट डिवाइस का मतलब ऐसा डिवाइस जिस डिवाइस के जरिए से दिए गए सूचनाओं से रिलेटेड रिजल्ट को प्रोवाइड करने का काम करें उस डिवाइस को आउटपुट डिवाइस की श्रेणी में काउंट करते हैं। यानी जिससे सूचना देते हैं वो क्या हो गया इनपुट, और जो दिए गए सूचनाओं से रिलेटेड रिजल्ट को प्रोवाइड कर दे उसे बोलते हैं आउटपुट। तो कॉमन डिवाइस का मतलब ये होता है ऐसा डिवाइस जो इनपुट एंड आउटपुट दोनों का काम अकेले करे उसे बोलते हैं कॉमन डिवाइस, ठीक है। तो <clears throat> प्लेटर क्या है? इनपुट डिवाइस है आउटपुट? आउटपुट डिवाइस, यानी B is right answer.
नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन विषम शब्द का प्रयोग करें, यानी विषम शब्द। तो देखिए ये चार ऑप्शन दिए हैं, ए है यूनिक्स, बी है विंडोज, सी है एम एस डॉस और डी है एम एस वर्ड। तो देखिए इसमें से विषम शब्द का प्रयोग करना है, यानी अलग शब्द का, ठीक है। तो देखिए यूनिक्स जो है ये भी सॉफ्टवेयर है, विंडोज़ ये भी सॉफ्टवेयर है, एम एस डॉस ये भी सॉफ्टवेयर है और एम एस वर्ड ये भी सॉफ्टवेयर है। लेकिन यूनिक्स, विंडोज़, एम एस डॉस ये सिस्टम सॉफ्टवेयर की श्रेणी में काउंट किए जाते हैं, लेकिन जो इसमें एम एस वर्ड है वो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर की श्रेणी में काउंट किया जाता है। तो ये क्या है, विषम, D is right answer. Next question है, क्वेश्चन है निम्न में से कौन सा हार्डवेयर का उदाहरण है, यानी कि कौन सा हार्डवेयर है। एक्सेल, बी कह रहा है एम एस वर्ड, सी कह रहा है टैली और डी कह रहा है सी पी यू। तो D is right answer. C P U क्या है, हार्डवेयर, ठीक है, हार्डवेयर का उदाहरण है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन है एक रिज्यूम बनाने के लिए किस प्रोग्राम की आवश्यकता होती है, यानी कि अगर जो हमें एक रिज्यूम बनाना है तो रिज्यूम को बनाने के लिए किस प्रोग्राम की आवश्यकता होती है, एम एस वर्ड या एम एस एक्सेल। सी कह रहा है एंड ए एंड बी, यानी ए और दो B, A M S Word और एक्सेल दोनों होते हैं, ठीक है। तो जो रिज्यूम बनाने के लिए जिस सॉफ्टवेयर, जिस प्रोग्राम की आवश्यकता होती है उसे बोलते हैं एम एस वर्ड। सवाल ये भी पूछा जाता है एम एस का पूरा नाम क्या है, तो एम एस का जो पूरा नाम होता है वो माइक्रोसॉफ्ट होता है। माइक्रोसॉफ्ट एक कंपनी है जो सॉफ्टवेयर बनाने का काम करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन है काफी इंपॉर्टेंट question, binary number system का बेस कितना होता है। यानी अगर जो ये जो मैं अभी पूरा क्वेश्चन पढ़ा रहा हूँ इन सभी क्वेश्चनों में देखा जाए तो सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये है जो हमेशा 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 के लिए पूछा जाता है एग्जाम में, बाइनरी नंबर सिस्टम का बेस कितना होता है, यानी नंबर सिस्टम, ठीक है, बाइनरी नंबर, ये कंप्यूटर लैंग्वेज है। तो देखिए एक होता है, बी कह रहा दो होता है, सी कह रहा तीन होता है और डी कह रहा है चार होता है। तो बी इज राइट आंसर क्या होगा, टू, यानी कि दो होता है, ठीक है, जीरो और वन, ठीक, जीरो और वन, ठीक, यानी digital form, <clears throat> digit. Next question है, क्वेश्चन है एक बाइट में, क्वेश्चन समझिए, एक बाइट में कितने बिट का प्रतिनिधित्व किया जाता है? एट बिट, सोलह बिट, चौसठ बिट, दो सौ छप्पन। तो ये is right answer eight bit.
नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन सा स्टोरेज की सबसे बड़ी इकाई है, यानी कि कौन सा स्टोरेज की सबसे बड़ी इकाई है? K B, G B, M B, T B. तो देखिए पहले क्या चलता था के बी और फिर उसके बाद में एम बी, फिर उसके बाद में जी बी और उसके बाद क्या आया टी बी। तो जो सबसे बड़ी इकाई होगी स्टोरेज क्षमता की, वो सबसे बड़ी इकाई क्या है? टी बी है। ठीक है, बाकी आप जी बी का भी फुल फॉर्म जानते हैं, के बी का भी जानते हैं, एम बी का भी जानते हैं और टी बी का भी जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन है एक निब्बल बराबर है four bytes, eight bits, two bits या वन बिट्स। वो कितना? फोर बिट्स के बराबर है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है इनमें से कौन सी प्रोग्रामिंग भाषा नहीं है? ए है बेसिक, बी है सी, सी है फोरट्रान और डी है फास्ट। तो डी इज राइट आंसर. कौन सी होगी? फास्ट होगी। इनमें से कौन सी प्रोग्रामिंग भाषा नहीं है, कौन सी है? फास्ट। ठीक है,
क्वेश्चन नंबर एक है लिब्रे ऑफिस कैल्क में फुल स्क्रीन की शॉर्टकट की क्या होती है? यानी लिब्रे ऑफिस कैल्क, कैल्क में जो फुल स्क्रीन की शॉर्टकट की होती है वो क्या होती है? एक कह रहा है C T R L plus shift plus I, यानी सी टी आर एल का मतलब हो गया कंट्रोल, ठीक है, control plus shift plus I. Number दो है C T R L plus shift plus J और नंबर तीन है शिफ्ट प्लस एफ सेवन और चौथा कह रहा है नॉन, यानी कि इसमें इनमें से कोई नहीं। ठीक है, तो इसमें जो राइट आंसर होगा वो कंट्रोल शिफ्ट प्लस जे होगा। हाँ, टू इज राइट आंसर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर दो है डिजी लॉकर, जिसे हम डिजिटल लॉकर के नाम से जानते हैं, डिजी लॉकर लॉन्च किया गया, यानी कि कब लॉन्च किया गया? ए कह रहा 2015 में, बी कह रहा 2016 में और सी कह रहा है 2017 में, डी कह रहा 2018 में। तो जो डिजी लॉकर लॉन्च किया गया वो मार्केट में 2015 को लॉन्च किया गया था। ये इज राइट आंसर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन है डिजी लॉकर के लिए क्या आवश्यक है? पासपोर्ट आईडी, पासपोर्ट या वोटर आईडी या आधार कार्ड या चौथा कह रहा नॉन, कुछ भी नहीं। ठीक है, तो इसमें जो डिजी लॉकर होता है इसके लिए आधार नंबर आवश्यक होता है। ठीक है, आधार नंबर लिंक होना चाहिए। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन है कैरेक्टर प्रिंटर कैसा डिवाइस है? कैरेक्टर प्रिंटर कैसा डिवाइस है? ऑप्शन दे रखा है इनपुट डिवाइस,
और बी कह रहा है आउटपुट डिवाइस, फिर उसके बाद में तीसरा है कॉमन डिवाइस और चौथा इनमें से कोई नहीं। तो देखिए जो कैरेक्टर प्रिंटर होता है, कैरेक्टर प्रिंटर नाम से क्लियर है, कोई पूछ लिया कैरेक्टर प्रिंटर क्या, तो ये नाम से क्लियर है। कैरेक्टर प्रिंटर का मतलब ऐसा प्रिंटर जो दिए गए किसी भी प्रकार के मैटर के एक एक कैरेक्टर को रीड करने के बाद, पढ़ने के बाद, फिर उसके बाद छपाई करने का काम करे, उस प्रिंटर को बोलते हैं कैरेक्टर प्रिंटर। यानी दिए गए किसी भी प्रकार के मैटर को जो सभी कैरेक्टर को पढ़ ले और पढ़ने के बाद फिर छपाई करने का काम करे, उसे बोलते हैं कैरेक्टर प्रिंटर। ठीक है, इसकी प्रोसेसिंग स्पीड स्लो होती है। ठीक है, तो यहाँ पर कैरेक्टर प्रिंटर कैसा डिवाइस है, इनपुट डिवाइस या आउटपुट डिवाइस? जो कैरेक्टर प्रिंटर होता है ये आउटपुट डिवाइस होता है। ठीक है, यानी कि ये दिए गए किसी भी प्रकार के मैटर को <clears throat> मैटर को सॉफ्ट कॉपी के रूप में रिजल्ट को प्रोवाइड करने का काम करता है। ठीक, क्वेश्चन नंबर फाइव है, सीडी में डाटा कितने वर्ष तक सुरक्षित रह सकता है? सीडी में डाटा कितने वर्ष तक सुरक्षित रह सकता है? सीडी यानी सीडी का पूरा नाम होता है कॉम्पैक्ट डिस्क। ठीक है, इसमें डाटा कितने वर्ष तक सुरक्षित रह सकता है? ए कह रहा है एक नंबर पचास वर्ष, दो कह रहा है तीस वर्ष और तीसरा कह रहा है दो वर्ष और फिर उसके बाद में चौथा कह रहा है एक वर्ष। तो इसमें जो सीडी में डाटा सुरक्षित रह सकता है वो तीस वर्षों तक रहता है। कितना? तीस वर्ष। ठीक है, लेकिन इसमें प्रॉब्लम क्या होता है कि सीडी में स्क्रैच की प्रॉब्लम ज़्यादातर होती है। हाँ, और जब सीडी में किसी भी प्रकार का स्क्रैच आता है, फिर उसके बाद में चाहे एक दिन का नया सीडी हो या दो दिन का हो, तीन दिन का हो, वहाँ पर भी डाटा डिलीट होने का या डाटा इरेज होने का चांस बढ़ जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन है वेबसाइट संग्रह होता है। ए कह रहा है वेब पेजों का, बी कह रहा है ब्राउज़र का, और तीन कह रहा है हाइपरलिंक का, और चौथा कह रहा है इनमें से कोई नहीं। यानी वेबसाइट वेब पेजों का संग्रह होता है, ये इज राइट आंसर. ठीक है, यानी इसमें पहला सही होगा। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन है ईमेल में किस प्रोटोकॉल का प्रयोग किया जाता है? टीसीपी, दूसरा है आईपी, तीसरा है एसएमटीपी और चौथा है एसटीपी। तो देखिए ईमेल में जो प्रोटोकॉल का प्रयोग किया जाता है वो होता है एसएमटीपी, वो होगा एसएमटीपी। क्वेश्चन में ये भी पूछा जाता है एग्जाम में कि एसएमटीपी का फुल फॉर्म क्या होता है। एसएमटीपी का फुल फॉर्म होता है simple mail transfer protocol, simple mail transfer protocol. Next question है, किसी भी शैक्षणिक संस्था को दर्शाने के लिए निम्न में से कौन सा डोमेन नेम प्रयुक्त होता है? हाँ, वो आर जी या एम आई एल या ई डी यू या नॉन। तो देखिए, शैक्षणिक संस्थान पर दर्शाने के लिए जिस डोमेन का प्रयोग किया जाता है वो होता है ई डी यू, यानी कि इसमें जो तीसरा विकल्प है वो तीसरा सही होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्पैम क्या है? स्पैम क्या है? वायरस, दूसरा कह रहा है गेम सॉफ्टवेयर, तीसरा कह रहा है जंक मेल और चौथा कह रहा है वेब ब्राउज़र। तो जो स्पैम होता है ये जंक मेल होता है। क्या होगा? जंक मेल। ठीक है, तो इसमें जो तीसरा आंसर होगा वो क्या होगा? सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी भी ईमेल एड्रेस के कितने भाग होते हैं? किसी भी ईमेल एड्रेस के कितने भाग होते हैं? तो जो ईमेल एड्रेस के भाग होते हैं वो दो होते हैं। ठीक है, एक कह रहा है पहला है दो, दूसरा कह रहा है तीन, तीसरा कह रहा है चार और चौथा कह रहा है इनमें से कोई नहीं। लेकिन देखिए इसमें जो भाग होते हैं दो भाग होते हैं। जो पहला भाग होता है वो उपयोगकर्ता का नाम दर्शाता है। ठीक है, ये उपयोगकर्ता का नाम दर्शाता है और जो दूसरा होता है ये डोमेन को दर्शाता है। जो दूसरा होगा ये डोमेन, जो दूसरा भाग होगा ये डोमेन को दर्शाएगा। ठीक है, तो कितने दो भाग होते हैं। पहला क्या होगा? पहला विकल्प सही होगा। देखिए क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, ओ सी आर को कहते हैं। ओ सी आर को क्या कहते हैं? ऑप्टिकल कैरेक्टर रिकॉग्निशन, दूसरा है ऑप्टिकल कैरेक्टर रीजन, तीसरा है ऑप्टिकल मार्क रीडर, चौथा है नॉन ऑफ these, इनमें से कोई नहीं। तो जो ओ सी आर का फुल फॉर्म होता है, हाँ, ओ सी आर को क्या कहते हैं? ऑप्टिकल कैरेक्टर रिकॉग्निशन। ठीक है, ये is right answer. Next question है, यू टी आर का फुल फॉर्म क्या होता है? यू टी आर का फुल फॉर्म क्या होता है? पहला है यूनिक ट्रांजैक्शन रेफरेंस, दूसरा है यूनिक ट्रांसफर रेफरेंस, तीसरा है यूनियन ट्रांजैक्शन रेफरेंस और चौथा है ऑल ऑफ these, इनमें से सब सही। तो इसमें कौन सा विकल्प सही है? चौथा कह रहा है सब सही है, लेकिन इसमें जो यू टी आर का फुल फॉर्म होता है वो होता है यूनिक ट्रांजैक्शन रेफरेंस, ये एक, यानी कि पहला विकल्प क्या होगा? सही होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर तेरह है, बायोस का फुल फॉर्म क्या है? बायोस यानी कि ये भी सिस्टम सॉफ्टवेयर ही होता है। बायोस का फुल फॉर्म क्या है? तो जो बायोस का फुल फॉर्म है, पहला कह रहा है बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम, दूसरा कह रहा है बेसिक इनपुट आउटपुट सर्विस, तीसरा कह रहा है बोथ ऑफ these, और चौथा कह रहा है नॉन ऑफ these. तो इसमें जो राइट आंसर होगा वो होगा बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम, यानी कि पहला विकल्प यही क्या होगा, first is right answer. Next question है, इस क्वेश्चन का आंसर आप लोगों को देना है। वेब पेज की विशिष्ट लोकेशन की पहचान के लिए काम आता है। वेब पेज की विशिष्ट लोकेशन के लिए, हाँ सही लोकेशन के लिए काम आता है। लिंक, दूसरा है वेब एड्रेस, तीसरा है वेबसाइट और चौथा है वेब ब्राउज़र। तो इनमें कौन सा क्या काम आता है? इस, इस क्वेश्चन का आंसर जो है आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वेबसाइट डॉट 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 संग्रह होता है किसका? वेब पेजों का, ब्राउज़र का, हाइपरलिंक का, इनमें से कोई नहीं। तो अभी इसका शायद इसी वीडियो में इसका अभी ऊपर गया आंसर, तो वेब पेजों का होता है, ठीक है, वेब पेजों का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन है कौन सी डिवाइस प्रोग्राम और डाटा के बीच में अंतर समझ सकती है? कौन सी डिवाइस प्रोग्राम और डाटा के बीच में अंतर समझ सकती है? आउटपुट डिवाइस, दूसरा है मेमोरी, तीसरा है इनपुट डिवाइस और चौथा है माइक्रो प्रोसेसर। तो देखिए प्रोग्राम और डाटा के बीच में जो अंतर समझ सकती है वो कौन है? माइक्रो प्रोसेसर, माइक्रो प्रोसेसर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एसेसरीज जिस स्थान पर सिस्टम यूनिट से जोड़े जाते हैं उसे क्या कहते हैं? उससे क्या बोलेंगे? ए कह रहा है बस, और फिर उस यानी पहला नंबर है बस, और दूसरा नंबर है पोर्ट, तीसरा है रिंग और चौथा है नॉन, कोई नहीं। तो इसमें क्या होगा? इसमें होगा पोर्ट, यानी कि दो नंबर पोर्ट। देखिए जैसे क्या है कि जो ये आप चार्जर हैं, चार्जर लिए हैं यूएसबी केबल, तो देखिए यूएसबी केबल जो होता है, हाँ यूनिवर्सल सीरियल बस, हाँ उसे क्या बोलेंगे? केबल बोलते हैं, हाँ। और उस केबल के पिन को जिस डब्बे में लगाते हैं, जिसमें लगाते हैं, उसको बोलते हैं यूएसबी पोर्ट। क्या बोलेंगे? यूएसबी पोर्ट, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ईथरनेट निम्न में से किससे संबंधित है? ईथरनेट निम्न में से किससे संबंधित है? ए कह रहा है लैन से, यानी कि लैन का फुल फॉर्म होता है local area network, local area network. और दो, दो नंबर है मैन से, मेट्रोपोलियन एरिया नेटवर्क, और तीसरा है वैन से वाइड एरिया नेटवर्क, हाँ यानी इंटरनेट जो होता है, ठीक। और चौथा कह रहा है all of this, all of this none, हाँ इनमें से कोई नहीं। तो देखिए ईथरनेट जो है वो लाइन से संबंधित होता है, लोकल एरिया नेटवर्क से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जावा भाषा का आविष्कार किसने किया? ए कह रहा है इंटेल ने, और दूसरा कह रहा है माइक्रोसॉफ्ट ने, तीसरा कह रहा है सन माइक्रो सिस्टम ने, और तीसरा कह रहा है नॉन, इनमें से कोई नहीं। तो जो जावा का, जावा भाषा का आविष्कार है वो तीन नंबर, ठीक है, सन माइक्रो सिस्टम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन है सी ए डी का संबंध किससे है? सी ए डी का संबंध किससे है? ठीक है, तो ए कह रहा है एक नंबर अकाउंट से, दो दूसरा कह रहा है मीडिया से, तीसरा कह रहा है साइंस से, और चौथा कह रहा है डिजाइन से। तो इसमें जो सी ए डी का संबंध होता है वो डिजाइन से होता है, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर एक है, सीपीयू में कंट्रोल, मेमोरी और तीसरा कौन सा यूनिट होता है? सीपीयू में कंट्रोल, मेमोरी और तीसरा कौन सा यूनिट होता है? Input unit, output unit, arithmetic logic unit या इनमें से कोई नहीं। तो कौन सा यूनिट होता है? Arithmetic and logic unit. Next question है, क्वेश्चन है इंटेल कंपनी द्वारा बनाया गया पहला माइक्रो प्रोसेसर कौन सा था? इंटेल कंपनी द्वारा बनाया गया पहला माइक्रो प्रोसेसर कौन सा था? ए कह रहा है चार हज़ार चार और बी कह रहा है आठ हज़ार अस्सी और सी कह रहा है आठ हज़ार अठासी। तो देखिए जो इंटेल कंपनी ने पहला माइक्रो प्रोसेसर बनाया था वो पहला माइक्रो प्रोसेसर चार हज़ार चार था, ठीक है, ये is right answer. Next question है, क्वेश्चन है निम्न में से किस समूह में केवल आउटपुट डिवाइसेस हैं? हाँ, output devices, input device, output device. Input का मतलब ऐसा डिवाइस जिस डिवाइस से हम सूचना देते हैं, और आउटपुट डिवाइस का मतलब ऐसा डिवाइस जिस डिवाइस से दिए गए सूचनाओं से रिलेटेड रिजल्ट को प्रोवाइड करते हैं। तो देखिए माउस जो है ये भी इनपुट डिवाइस है, इससे भी सूचना देते हैं। कीबोर्ड है, इससे भी सूचना देते हैं। स्कैनर है, इससे भी सूचना देते हैं। लेकिन आउटपुट डिवाइस के बारे में बात करना है, हाँ, कि निम्न में से किस समूह में आउटपुट डिवाइसेस हैं। तो ए में भी इनपुट डिवाइस है, बी है मॉनिटर, ये आउटपुट डिवाइस है, माउस इनपुट डिवाइस, ये, ये भी सही नहीं होगा। सी कह रहा है मॉनिटर
projector, speaker. तो इसमें जो तीनों हैं ये सब तीनों आउटपुट डिवाइस हैं, तो C is right answer. Monitor भी आउटपुट डिवाइस है, ये भी दिए गए सूचनाओं से रिलेटेड रिजल्ट को प्रोवाइड करता है, वही काम प्रोजेक्टर भी करता है और स्पीकर भी वही काम करता है, क्योंकि माइक से जब हम बोलते हैं हेलो तो स्पीकर से ही आवाज़ आता है हेलो। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन है ऑपरेटिंग सिस्टम किस प्रकार का सॉफ्टवेयर है? ऑपरेटिंग सिस्टम जिसे हम शॉर्ट में बोलते हैं ओएस, ऑपरेटिंग सिस्टम किस प्रकार का सॉफ्टवेयर है? Application software, word processor, communication system. तो देखिए ऑपरेटिंग सिस्टम जो है ये एक सिस्टम सॉफ्टवेयर होता है। डी इज राइट आंसर। ठीक है, सिस्टम सॉफ्टवेयर ये कंप्यूटर के हार्डवेयर पार्टों को कंट्रोल करने का काम करता है और सिस्टम सॉफ्टवेयर कंप्यूटर का जान भी होता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन गणना और तुलना करने के लिए कंप्यूटर के किस भाग का उपयोग किया जाता है? गणना और तुलना करने के लिए कंप्यूटर के किस भाग का प्रयोग किया जाता है? Control unit, arithmetic logic unit, और सी है इनपुट यूनिट, इनपुट यूनिट, और डी है मेमोरी यूनिट। तो B is right answer. Next question है, क्योंकि बी का प्रयोग किया जाता है, अर्थमेटिक एंड लॉजिक ही का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो हर साल एग्जाम में पूछा जाता है। प्रथम पीढ़ी के कंप्यूटर में उपयोग करते थे किस चीज़ का? वैक्यूम ट्यूब का, माइक्रो प्रोसेसर का, आईसी का या ट्रांजिस्टर का? तो जो प्रथम पीढ़ी का कंप्यूटर आया उसमें वैक्यूम ट्यूब का प्रयोग करते थे। ठीक है, ये is right answer. Next question है, क्वेश्चन नंबर सात, कंप्यूटर के बंद हो जाने पर किसका डाटा डिलीट हो जाता है? पेन ड्राइव का, पेन ड्राइव का डाटा डिलीट नहीं होता है। रोम का, रोम का भी डाटा डिलीट नहीं होता। रैम का या हार्ड डिस्क का। तो देखिए जब हम किसी भी एप्लीकेशन प्रोग्राम को या किसी भी चीज़ को जब हम वीडियोस को ओपन करते हैं तो सब रैम में दिखाता है। किस में दिखाएगा? रैम में दिखाता है। ठीक है, तो देखिए जब हम किसी भी जैसे एम एस वर्ड को ओपन किए और ओपन करने के बाद जब कंप्यूटर को बंद कर देते हैं तो एम एस वर्ड क्या होता है? ओपन दिखता है? नहीं, बंद होता है। ठीक है, तो वो किस में दिखाता है? ओपन, ओपन एप्लीकेशन रैम में दिखाता है। ठीक है, तो रैम का डाटा डिलीट होता है। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आठ, बाइनरी भाषा में संख्या सात को लिखा जाता है zero one one, one zero one या वन जीरो जीरो या ट्रिपल वन।
तो इसमें क्या होगा? डी होगा। D is right answer. Next question है, क्वेश्चन है डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर निम्न में से किसका उदाहरण है? डॉट मैट्रिक्स नाम से क्लियर है, डॉट मैट्रिक्स का मतलब डॉटेड, हाँ, यानी कि ऐसा प्रिंटर जो प्रिंटर दिए गए किसी भी प्रकार के मैटर को डॉटेड फॉर्म में, दानेदार फॉर्म में छापने का काम करे, उस प्रिंटर को हम डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर कहते हैं। ठीक है, तो जो डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर है वो इम्पैक्ट प्रिंटर की श्रेणी में काउंट किया जाता है। ठीक है, यानी कि कुछ मैटर आप देखते होंगे, जैसे पहले बिजली का बिल आता था तो वो जो मैटर लिखा होता था बिजली बिल पर वो डॉटेड फॉर्म में, या बच्चों का जो बुक आता है कर्सिंग, कर्सिंग बुक आता है वो भी डॉटेड फॉर्म में होता है। ठीक है, यानी जो दानेदार फॉर्म में मैटर को छापने का काम करे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर दस, निम्न में से कौन सा कंप्यूटर का बुनियादी कार्य नहीं है? डाटा को प्रोसेस करना, इनपुट को एक्सेप्ट करना, डाटा को स्कैन करना, डाटा को स्टोर करना। तो डाटा डाटा को स्कैन करना ये बुनियादी कार्य नहीं है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, माउस में राइट बटन का कार्य होता है। माउस में राइट बटन का कार्य होता है विकल्प का चयन करना, पेज को स्क्रॉल करना, विकल्प खोलना, इनमें से कोई नहीं। तो जो माउस में राइट बटन का कार्य होता है वो होता है विकल्प का चयन करना। ए इज राइट आंसर. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन है निम्न में से एक यूटिलिटी प्रोग्राम है। एक यूटिलिटी यानी ड्राइवर है, हाँ, यूटिलिटी अक्सर ड्राइवर ही बोला जाता है। यूटिलिटी प्रोग्राम है, नोटपैड नहीं, कैलकुलेटर ये भी नहीं होगा, डिस्क क्लीनअप ये होगा। हाँ, तो देखिए इसमें जो डिस्क क्लीनअप है ये क्या है? यूटिलिटी प्रोग्राम है। ठीक है, C is right answer. Next question है, हेक्साडेसिमल संख्याओं बेस का आधार होता है। दो, दो तो बाइनरी का होता है, आठ, सोलह या दस। तो जो बेस होता है हेक्सा का वो सोलह होता है। C is right answer. Next question है, सबसे शक्तिशाली और महंगा कंप्यूटर है। Mini computer, mainframe computer, micro computer, super computer. तो जो सबसे महंगा कंप्यूटर होता है जिसका यूज गवर्नमेंट करती है, हाँ, वो कंप्यूटर होता है सुपर कंप्यूटर, सुपर कंप्यूटर। ठीक है, सबसे महंगा कंप्यूटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वोलाटाइल मेमोरी कहलाती है। रैम, रोम, दोनों या कोई नहीं। जो वोलाटाइल मेमोरी होती है वो रैम कहलाती है। ठीक है, ये is right answer. Next question है, क्वेश्चन है, विंडोज़ में सी टी आर एल जिसे बोलते हैं शॉर्ट में कंट्रोल प्लस सी शॉर्टकट का प्रयोग किया जाता है, यानी कंट्रोल प्लस सी से क्या होता है? कॉपी करने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है, या पेस्ट करने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है, या मैटर को कट करने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। तो इसका जो प्रयोग किया जाता है वो मैटर को कॉपी करने के लिए प्रयोग किया जाता है, ठीक है, control plus C. Next question है, टेक्स्ट को छुपाने के लिए किस कमांड का प्रयोग किया जाता है? टेक्स्ट को अगर जो छुपाना हो तो किस कमांड का प्रयोग किया जाता है? हाइड। हाँ, देखिए हाइड से ही, हाइड का मतलब ही होता है छुपाना, ठीक है, तो हाइड का प्रयोग किया जाता है मैटर को छुपाने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एच टी टी पी का फुल फॉर्म है। ए कह रहा है hyper text transfer protocol, B है hyper type transfer protocol, C है high text transfer protocol, D है हाई टाइप ट्रांसफर प्रोटोकॉल। तो इसमें जो एच टी टी पी का फुल फॉर्म होता है हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल होता है, ये इज राइट आंसर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम को निम्न में से किसने विकसित किया था? विंडोज यानी विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम जो है इसको किसने बनाया था? इंटेल ने, एप्पल ने, माइक्रोसॉफ्ट ने, आईबीएम ने। किसने बनाया था? इसको बनाया था माइक्रोसॉफ्ट में, जिसे एमएस शॉर्ट में बोलते हैं एमएस, माइक्रोसॉफ्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से एक यूटिलिटी प्रोग्राम नहीं है। Antivirus, backup and restore, disk cleanup, web browser. तो इस, इस क्वेश्चन का आंसर जो है ये आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं आज का ये वीडियो समझ में आया होगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।